नव देक्स्ट इस लेंजिस लो इस इन अगॉर्डेंस विद दा इनर्जी कंजरवेशन को फोलो करता है देखो कैसे आपने क्या किया आपने क्या क्या ली थी ठीक है इस क्या को आपने गिलवेनोमीटर के साथ टाश्ट किया था जब आप नौर्थ पोल को आप इधर लेके जा रहे थे ठीक है आप नौर्थ पोल को लेके आ रहे थे यह नौर्थ से सौथ तक यह आपने मेंगनेट ली थी नौर्थ से सौथ नौर्थ से सौथ तक लाइन जा रही है जब नौर्थ से सौथ आप इसको अंदर की तरफ मूव कर रहे हैं लाइन चेंज हो रही है लाइ कि अगनिकल नर्जी उस कर रहा हु क्या मुकैनिकल नर्जी जी मूविग गा क्या है और यहां पोंगर्ण अधिकल नर यहां पर यहां तो चैनल पैसमे परोकिणे मघंट हो रहा है तो जी नून अभिपर हो depict कि है नौट बताने के ईधियोट अभी हम करके हटे हैं कि जब हम मूव्मेंट करवाते हैं तो मोशनल एमफ आता है क्या फॉमला होता है इसका एमफ का बी एल वी नौ करण्ट इंड्यूज इन लूप अब एमफ इतना आ गया सुपोज लूप में इस लूप का रिजिस्टेंस है आर ठीक है let r is a resistance of the loop जिसमें लूप में आया and used हुआ है current तो i कितना होगा e by r i क्या है आपके पास e by r e की value put करो e was blv upon r now force required to move a conductor in a magnetic field देखो आपने क्या किया था आपने loop लिया था ने यह आपने movable था यह ना आपने perpendicular field लगा था पिछले topic में आपने किया था अब आपने इसको move करवाना है इसमें इसमें इन्डियूज यह बैसिकली क्या हो रहा है जब आप इसको move करवा रहे तो इसमें यह में पा रहा है सामने से यह में प्या current आगया तो अगर आप इसको move करवाने पर चाहरे हो तो force required कितनी force की जुरूट होगी force का formula पता है आपको पता जब एक current carry conductor को magnetic field में रखते हैं अब क्या हो बेसिकली जब आपने इसको पहले move करवाया जब आपने पिछले topic में किया था जब आपने इसको पहले move करवाया तो इसमें induced current आ गया coil में और उस induced current को हमने क्या नाम दिया था i is equal to अभी जब हमने formula put किया है हमने क्या कहा है i किसके बराबर हो गए b l v by r अब क्या हुआ देखो अब इस coil में से ना इस coil में से i is equal to b l v by r current floor है अब current carrying conductor आपने कहां रखा है magnetic field के अंदर रखा है current carrying conductor आपने कहां रखा है magnetic field के अंदर रखा है आपको पता जब आप किसी current carrying conductor को magnetic field में रखते हो तो उस पर क्या लगती है force उसका formula क्या था ब i l sin theta ठीक है so f is equal to b i l sine theta okay now b i l sine theta क्या होगे ना इंती क्योंकि field कैसा है perpendicular लगा होगे i की value put करो b l v by r multiply कर दो अंदर i की value put करके to b square l square by v into r to force required to move to kitनी force चाहिए होगी इसको move करवाने के लिए इतनी चाहिए अब force का formula यह है तो power कितनी चाहिए होगी power का formula कहता है force into velocity to b square l square v upon r into velocity velocity से multiply कर दो तो आजगा b square l square v square by r तो जब induce यह में पाया तो आपको जब इस loop को इस वले end को lm जिसको आपने नाम दिया थे इसको move करवाना है तो आपको इतनी power चाहिए अब आप तो इसको mechanical अपने हाथ से push कर रहे हो तो mechanical energy consumed per second कितनी energy consume होगी power का formula क्या होता है i square r i की value put करो b l v by r q square into r solve करो b square l square v square upon r square into r r say r cancel तो क्या i b square l square v square upon r आप देख तो आप mechanical energy जितनी use कर रहे है इसको move करवाने में आप इसको move करवाने में कितनी power लगा रहे हो b square l square v square by r उतनी power required है to push the conductor yes or no मतलब जितनी power आप इसको move करवाने के लिए कर रहे हो उतनी power से इसको रोक रहे है means it is same the power required to push the conductor जितनी energy आप इसको move करवाने के लिए रहे हो उतनी energy इसको चाहिए conductor को move करवाने में okay so which is same as that of the power required to push the conductor so mechanical energy is converted into the electrical energy basically mechanical power है किसमें आ रहे है पर produce हो रहे है electrical power mechanical power is converted into the electrical power so that means Lange's law follow the law of conservation of energy thank you लाज बखत्तनी ईसको भाज़ नाट Shield